गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हो? हमारे यूट्यूब चैनल पे आप लोगों का फिर से स्वागत है। जैसा कि दोस्तों हम chapter No-4 जो है वो पढ़ रहे हैं, जिसका नाम है Agriculture। और Agriculture जो सेक्टर है अपने आप में इंडिया के लिए, इंडिया जैसे डेवलपिंग कंट्री के लिए काफ़ी जो है सिग्निफिकेंस रखता है। तो यहाँ, यहाँ पे इस chapter के अंदर हमने मोस्टली जो है वो टाइप्स ऑफ फार्मिंग, कौन-कौन से टाइप की फार्मिंग होती है वो देखी। फिर उसके बाद में हम बात कर रहे थे उनके जितने भी टाइप्स होते हैं, कमर्शियल फार्मिंग्स एंड जो भी प्रिमेटिव फार्मिंग जितने भी होते हैं वो हमने बात करी थी। इसके बाद में हमने क्रॉपिंग पैटर्न्स की बात करी, फिर मेजर क्रॉप कौन-कौन सी हैं इंडिया के अंदर उनकी बात करी थी। और मैप के थ्रू हमने ये जानने की कोशिश करी थी कि इनके जो मेजर एरिया हैं उन किस किस एरिया के अंदर कौन-कौन सी मोस्टली जो है वो फसल होती है। तो लास्ट वीडियो में जो है हमने यहाँ तक बात कर ली थी। और जो आज हम इस वीडियो के अंदर मोस्टली जो है वो देखने वाले हैं टेक्नोलॉजिकल एंड Institutional Reform। ठीक है, तो Agriculture सेक्टर के अंदर कौन-कौन से टेक्नोलॉजी के अंदर रिफॉर्म हुए और कौन से इंस्टीट्यूशनल यानी कि संस्थागत सुधार, इसको बोलते हैं संस्थाओं के अंदर संस्थागत जो सुधार हुए हैं वो क्या-क्या हुए हैं। तो संस्था जितनी भी बनती है, जितनी भी इंस्टीट्यूशन बनते हैं for the Agriculture sector, so इनमें क्या-क्या चेंज हुए हैं, क्या-क्या रिफॉर्म देखने को मिले। दोस्तों यदि आपको हमारा कंटेंट पसंद आता है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, अपने दोस्तों के साथ जो है वो शेयर कर सकते हो। और यदि आपको किसी प्रकार का कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में जो है वो लिख के आप हमें बता सकते हो एज ए फीडबैक। सो यहाँ पे हम बेसिकली बात करने वाले हैं कि इंडिया के अंदर वेरियस टाइप की जो है मेजर क्रॉप्स होती हैं, लेकिन उसके बावजूद भी है हमारे मोस्ट ऑफ जो फार्मर हैं वो Agriculture सेक्टर के ऊपर डिपेंड होते हैं। ठीक है, और हमारी जो मोस्ट ऑफ 60% जो पॉपुलेशन है वो किसके ऊपर डिपेंड है, Agriculture सेक्टर के ऊपर। और ये जो Agriculture सेक्टर है इंडिया के अंदर, ये काफ़ी जो है प्रॉफिटेबल जो है अपने आप में सेक्टर हमेशा से रहा है। यानी कि Agriculture के अंदर कभी भी इसने कभी भी धोखा नहीं दिया और हमेशा ये हमेशा बहुत ज़्यादा लोगों को जो है एम्प्लॉयमेंट देने का काम करता है। तो Agriculture सेक्टर के ऊपर काफ़ी जो है फोकस करने की हमें रिक्वायर है, तो हमें फोकस भी करना चाहिए। तो यहाँ पे हमारे टेक्नोलॉजी को कितना हमने अडोप्ट किया है, उसको कितना हमने जो है उसके अंदर रिफॉर्म किए हैं, कौन-कौन सी ऐसे इंस्टीट्यूशन बने हैं जो Agriculture के अंदर रिफॉर्म लेके आए हैं। तो जैसा कि यहाँ पे स्टार्ट करते हैं, it was the mentioned in the previous page that agriculture has been practice in India for the thousand of year. जैसा आप सभी को पता ही कि हमारे इंडिया के अंदर कई सालों से, हज़ारों सालों से जो है वो Agriculture प्रैक्टिस की जाती है। ठीक है, जैसे कि आप सभी को पता है कि हमारी जो ओल्डेस्ट सिविलाइजेशन थी, अ, इंडस सिविलाइजेशन, वहाँ पे भी Agriculture के जो है वो सोर्स देखने को मिले हैं। वहाँ पे भी कुछ सीड्स मिले हैं कि जिससे ये साइन, अ, होता है कि वहाँ पे Agriculture जो है प्रैक्टिस की जाती थी। हज़ारों सालों से जो है वो प्रमाण हमें दिखाते हैं कि इंडिया के अंदर जो है वो Agriculture होती आई है। लेकिन यहाँ पे sustained used of land without the compatible techno institutional change have the hindered the pace of agriculture development. तो यहाँ पे हमारे पास जो है काफ़ी टेक्नोलॉजिकल, यानी कि हमारे पास टेक्नोलॉजी या फिर संस्था होने के बावजूद भी, यानी कि यहाँ पे लगातार जो है भूमि संसाधनों के प्रयोग में कृषि का जो विकास है, जो डेवलपमेंट है, वो इतना नहीं हो पाया जितनी हमने उम्मीद करी थी। यानी कि हमारे जितने भी फार्मर्स होते हैं वो अपने आप में इन चीज़ों को अडोप्ट नहीं कर पाते हैं, यानी कि टेक्नोलॉजी जो भी होती है उसको अडोप्ट नहीं कर पाते हैं वो, क्योंकि इलिटरेसी जो है फार्मर्स के अंदर देखने को मिलती है। जैसे हम बात करें केरला, पंजाब, हरियाणा, वेस्टर्न यूपी, वहाँ के जो फार्मर्स होते हैं काफ़ी एजुकेटेड होते हैं, तो वहाँ पे आपको टेक, जो टेक्नोलॉजी जो है एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर देखने को मिलेगी। But all over the India के अंदर जो है वो काफ़ी जो डेवलपमेंट जितना होना चाहिए था इन दी Agriculture सेक्टर वो उतना नहीं हो पाया। जो यानी कि हमारे जितने भी प्रौद्योगिकी और संस्थागत जितने भी परिवर्तन जो होते हैं, यानी कि यहाँ पे जो प्रौद्योगिकी यानी टेक्नोलॉजी के अंदर और Institutional Reform जो है बहुत ही कम देखने को मिले हैं। कहाँ पे? ऑल ओवर इंडिया के अंदर। तो यहाँ पे इनका अभाव देखने को यहाँ पे मिला है। उसी के चलते जो है भूमि संसाधन के प्रयोग से कृषि का जो विकास है वो अपने आप में इतना नहीं हो पाया जितना होना चाहिए, अवरुद्ध रहा है तथा और इसकी जो एक अपने आप में स्पीड है वो अपने आप में जो इसका पेस है वो बहुत ही मंद, यानी कि जो डेवलपमेंट इन Agriculture सेक्टर आज आर वेरी लो, ठीक है। तो यहाँ पे एग्रीकल्चर सेक्टर का जितना डेवलपमेंट होना चाहिए था उतना नहीं हो पाया है। In spite of the development of source of irrigation, most of the farmers are large part of the country still depend upon monsoon. अब देखो हमारे इंडिया के अंदर हम बात करें कि हमारे पास जो है यानी कि इरिगेशन करने के बहुत सारे तरीके हैं, ठीक है, यानी कि सोर्स हैं हमारे पास इरिगेशन के लिए, लेकिन फिर भी हमारे जो मोस्ट ऑफ फार्मर हैं वो डिपेंड रहते हैं मानसून के ऊपर, ठीक है। यानी कि सिंचाई के साधनों का विकास होने के बाद भी जो है हमारे जो किसान भाई हैं वो मानसून और नेचुरल फर्टिलिटी के ऊपर ही जो है वो डिपेंड रहते हैं। अब ये ऐसा क्यों है? क्योंकि एक तो इलिटरेसी है, एक जो जितने भी टेक्नोलॉजिकल और जितने भी Institutional जो रिफॉर्म है जितने होने चाहिए थे उतने नहीं हो पाए हैं। इसी के कारण जो है हमारे जो किसान भाई हैं, हमारे इंडिया के अंदर वेरियस टाइप की जो है रिवर्स फ्लो होती हैं, आपको पता है इंडस, यमुना, ठीक है, और गंगा, ब्रह्मपुत्र, कावेरी, कृष्णा, ठीक है, गोदावरी, महानदी, नर्मदा, इनका जो है ऑल ओवर इंडिया के अंदर जाल बिछा हुआ है। लेकिन बावजूद और बहुत सारी आपको देखने को मिलेंगी, कैनाल्स देखने को मिलेंगी, ठीक है, उसके बावजूद भी इंडिया के अंदर जो मोस्ट ऑफ किसान जो हैं वो एक टाइम यानी कि एक सीज़न की ही जो एग्रीकल्चर जो है वो ग्रो कर पाते हैं और वो भी मानसून के ऊपर ही डिपेंड रहते हैं। तो यहाँ पे हमें ये अपने आप में एक कंसर्न का विषय है कि हमारे अधिकतर जो फार्मर हैं वो आज भी मानसून के ऊपर डिपेंड रहते हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है।
सो यहाँ पे हमारे पास जो सिंचाई के साधन हैं, जो इरिगेशन के सोर्स हैं, वो होने के बावजूद भी, यानी कि हमारे देश के अंदर विकास होने के उपरांत भी देश के बहुत बड़े भाग में अभी भी जो किसान है वो खेतीबाड़ी जो करता है वो मानसून और भूमि की जो प्राकृतिक उर्वरकता होती है, नेचुरल फर्टिलिटी होती है, उसी के ऊपर जो है वो निर्भर रहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे ये अपने आप में order to carry on their agriculture for a growing population this is poses a serious challenge. तो ये अपने आप में बढ़ती हुई जनसंख्या के लिए बहुत ही कंसर्न या सीरियस चैलेंज है, बहुत बड़ी चुनौती मानी जा सकती है। यानी कि जिस प्रकार से हमारी इंडियन पॉपुलेशन ग्रो कर रही है उसके अकॉर्डिंग यदि हमारे किसान ऐसे ही चलते रहे तो मोस्ट ऑफ पॉपुलेशन जो है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा बर्डन आएगा। यानी कि हमारे पास रिसोर्सेज जो हैं वो लिमिटेड हैं और हमारी पॉपुलेशन जो है बहुत ही ज़्यादा है, इसलिए अपने आप में ये क्या है, पॉजेज ए सीरियस चैलेंज है। ठीक है, Agriculture with which which provide livelihood for the more than sixty percent of the its population. यानी कि हम इंडिया के अंदर बात करें तो 60% देश की जनसंख्या का 60% से भी अधिक जो लोग हैं वो कहाँ से अर्निंग करते हैं, एग्रीकल्चर सेक्टर से अर्निंग करते हैं। अब सोचने का विषय है दोस्तों कि हमारे इंडिया के अंदर, ठीक है, 100 में से 60 लोग ऐसे हैं जो एग्रीकल्चर के ऊपर डिपेंड है। ठीक है, तो वहीं से जो है वो अर्निंग करते हैं और यानी कि आजीविका प्रदान करने वाली जो है कृषि कुछ गंभीर तकनीकी और यहाँ पे Institutional जितने भी रिफॉर्म होते हैं लाने की यहाँ पे आवश्यकता है। अब दोस्तों हमें रिफॉर्म की काफ़ी नीड पड़ती है because हमारी जो मोस्ट ऑफ पॉपुलेशन है वो डिपेंड है एग्रीकल्चर के ऊपर, इसलिए हमें क्या चाहिए, Reform in the agriculture sector, वो चाहे Institutional Reform हो या फिर Technological Reform. ठीक है, तो हमारी मोस्ट ऑफ पॉपुलेशन जो है वो ग्रो कर रही है और एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर इतने चेंजेस हो नहीं रहे, इसलिए हमें क्या चाहिए, रिफॉर्म चाहिए। So some serious technical and institutional reform thus the collectivism. देखो यहाँ पे कलेक्टिवाइजेशन जो है, यानी कि हमने इसके लिए कुछ ना कुछ, यानी कि जैसे ही हमारा देश आज़ाद हुआ उसके बाद में हमने एग्रीकल्चर के अंदर कुछ Institutional और टेक्निकल जो है यहाँ पे हमने रिफॉर्म किए। तो सबसे पहला जो रिफॉर्म है कलेक्टिवाइजेशन, यानी कि इसको हम बोलते हैं मोस्टली जोतों की जो चकबंदी होती है, कंसोलिडेशंस ऑफ होल्डिंग। तो यहाँ पे जितने भी हमारे जो खेत हैं उनकी साइज़ के ऊपर हमने फोकस किया और जितने भी जोत होते हैं उनकी चकबंदी करी, जोत की चकबंदी। ठीक है, तो ये पहला जो है, यानी कि हमने जो इक्वल जो है लैंड को, यानी कि सभी किसानों को इक्वल जो है लैंड प्रोवाइड करवाई और जोतों की जो साइज़ है उसको फिक्स रखा। वहीं पे हमने इसके अलावा जो है रिफॉर्म करे कॉरपोरेशन, यानी कि सहकारी सहकारी जो कृषि है उसको लेकर आए, सहकारिता को लेकर आए और अबोलिशन ऑफ जमींदारी। तो जमींदारी जो प्रथा थी, जमींदारी प्रथा क्या थी, एक जमींदार होता था वो सभी किसानों से इक्वल जो है टैक्स चार्ज करता था ऑन the Agriculture, तो उसको जो है हमने ख़त्म कर दिया। तो इस प्रकार के जो हमारे देश के अंदर जो है वो रिफॉर्म हमने किए। जैसे कलेक्टिवाइजेशन जो है पहला, उसके बाद में consolidation of holdings, corporations and abolition of zamindari. तो इस प्रकार के जो है रिफॉर्म हमारे इंडिया के अंदर हमने की, ठीक है। यानी कि हमारे जितने भी सहकारिता को लागू किया, जो खेतों की साइज होती थी उसकी चकबंदी हमने की और जो ज़मींदारी प्रथा थी उसको हमने ख़त्म करी, ठीक है, समाप्त करने को प्राथमिकता यहाँ पे हमने दी। और जो हमारी were given priority to brings about the institutional reform in the country after independence, यानी कि आज़ादी के बाद जो है इस प्रकार की चीज़ों को हमने प्रायोरिटी दी, ठीक है। फिर हमने बात करी land reform was the main focus of the our first five year plan. तो दोस्तों यहाँ पे आज़ादी हमें 1947 में मिली थी। फर्स्ट जो प्राइम मिनिस्टर थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, उन्होंने जो पंचवर्षीय प्रथम जो है यानी कि पहली जो पंचवर्षीय योजना चली थी, पंच प्रथम पंचवर्षीय पाँच साल की योजनाएँ होती थी, पंचवर्षीय वर्षीय जो योजना होती थी जिनको फर्स्ट फाइव ईयर प्लान बोला जाता था, उसके अंदर हमने फोकस किसके ऊपर किया, लैंड रिफॉर्म के ऊपर फोकस किया। यानी कि हमने यहाँ पे भूमि सुधारों को किस प्रकार से हमारी जो लैंड है उसके अंदर रिफॉर्म करके आएँ और हम किसानों को जो है अच्छे से जो है Agriculture करना जो है वो सिखाएँ और उनको एक नए नए टेक्निकल जितने भी जो इक्विपमेंट्स होते हैं उनसे वो अवेयर हों। तो इस प्रकार की जो है लैंड रिफॉर्म हमने वहाँ से फोकस किए, कहाँ पे, first year five year plan के अंदर। The right of inheritance had already led to the fragmentations of the land holdings, necessitating consolidation of holding. तो यहाँ पे हमने क्या किया, फाइव ईयर प्लान के बाद में जो भूमि की जो पुश्तैनी अधिकार होते थे, यानी कि जो बाप होता था उसकी जो ज़मीन है वो बेटे को मिलेगी और उसकी ज़मीन उसके बेटे को। तो इस प्रकार के जो हमारे देश के अंदर पुश्तैनी ज़मीनों का जो बंटवारा हुआ करता था, पुश्तैनी अधिकार के कारण जो हमारे जो खेत थे बड़े-बड़े वो टुकड़ों में बढ़ते जा रहे थे। तो इस प्रकार की जिससे हमने क्या करी, चकबंदी करना अनिवार्य कर दिया। तो holding of consolidation of holding जो है इसलिए हमने इंडिया के अंदर लागू करी। तो इनहेरिटेंस से जो राइट ऑफ इनहेरिटेंस जो है वो इंडिया के अंदर लागू पहले था और अभी भी जो है कई स्टेटों के अंदर देखने को मिलता है। इसके अंदर ये जो इस प्रकार का जो राइट है उसमें क्या होता था, यानी कि यदि आपके पेरेंट्स हैं उनके जो है 20 बीघा ज़मीन है तो वो 20 बीघा ज़मीन और आपके जो है 5 भाई हैं तो वो 20 बीघा ज़मीन जो है वो 5 भाइयों में इक्वल डिवाइड हो जाएगी, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है इस प्रकार का हमारे इंडिया के अंदर राइट है, जिससे हमारी जो, जो हमारी लैंड होती है, फार्म होते हैं, बड़े-बड़े खेत होते हैं, उनका डिवाइड हो जाते हैं, वो छोटे-छोटे टुकड़ों के अंदर वो बट जाते हैं, ठीक है। तो ये अपने आप में काफ़ी कंसर्न का विषय है, इसके ऊपर हमने फर्स्ट फाइव ईयर प्लान के अंदर फोकस किया। अब देखो हमारे इंडिया के अंदर जो है भूमि सुधार की जो जितने भी लैंड रिफॉर्म है उसकी कई बार मांग उठती रही है। The law of land reform was the enacted but the implementations was the lackings of the lukewarm, यानी कि लैकवॉर्म्स, यानी कि यहाँ पे हमारे जितने भी लैंड रिफॉर्म होते हैं, कानून तो बने यहाँ पे, ठीक है, लेकिन इनको लागू करने के अंदर जो है वो लैक रहा, ढील रही थोड़ी सी, ठीक है। यानी कि इंडिया के अंदर जो है बहुत सारे जो है लैंड रिफॉर्म्स जो लो है वो तो बने बट इनको लागू नहीं किया जा सका। So the government of India's embarked upon introducing agriculture reforms to improve Indian agriculture in 1960s 1970s। तो यहाँ पे हम बात करें 1960s और 1970s जो डिकेड आया था, वहाँ पे हमने सेंट्रल जो गवर्नमेंट ने कई प्रकार की जो है यहाँ पे लैंड रिफॉर्म जो है वहाँ पे शुरुआत करी। तो यहाँ पे सबसे पहले सेंट्रल गवर्नमेंट ने 1960s और 70s के अंदर जो है लैंड रिफॉर्म की जो है शुरुआत कर दी थी। जैसे हम बात करें इसके अंदर क्या क्या आया था, तो यहाँ पे सबसे पहले हमें देखने को मिला ग्रीन रिवॉल्यूशन, जिसको बोलते हैं हरित क्रांति। हरित क्रांति क्या थी? तो हरित क्रांति या ग्रीन रिवॉल्यूशन का पर्पज़ क्या था कि देश के अंदर हम अनाज जितना भी पैदा करते हैं, फूड जो है वो पैदा करते हैं, उसके अंदर हम डिपेंड हो जाएं, किसी से जो है वो लेकर नहीं, किसी भी देश के ऊपर हम डिपेंड नहीं रहे और सेल्फ सफिशियंट हो जाएं, ठीक है। तो यहाँ पे इसका पर्पज़ था कि हम इतना जो है अनाज पैदा करें कि हमारी जितनी भी पॉपुलेशन है उसका पेट भर पाएँ, ठीक है। तो यहाँ पे हमने पैकेज टेक्नोलॉजी के आधार पे green revolution based on the use of package technology and white revolution operation flood, यानी कि दूध, ये जो है वाइट रिवोल्यूशन जो है इसको ऑपरेशन फ्लड भी बोलते हैं, यानी कि दूध से संबंधित था, दूध का उत्पादन किस प्रकार से बढ़ाया जा सकता है उसको बोलते हैं वाइट रिवोल्यूशन। और जो ग्रीन रिवोल्यूशन होता है इसको बोलते हैं हरित क्रांति, कि अनाज को किस प्रकार से उत्पादन किया जा सकता है, अनाज में हम किस प्रकार से समर्थ बन सकते हैं, दैट इज़ ग्रीन रेवोल्यूशन, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे इंडिया के अंदर दो प्रकार के जो है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा जो है वो स्कीम चलाई गई थी। एक के अंदर हमने, एक को हम हरित क्रांति बोलते हैं, ग्रीन रिवोल्यूशन बोलते हैं, और एक को बोलते हैं ऑपरेशन फ्लड, ठीक है। तो यहाँ पे हमने श्वेत क्रांति और हरित क्रांति जैसी कृषि सुधार के लिए जो है रणनीतियाँ जो है वो बनाई। So and white revolution operation flood were the some of the strategy initiative to improve the lot of Indian agriculture. तो इस प्रकार के इनिशिएटिव जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट उठाए कि किस प्रकार से हमारे इंडिया के अंदर जो मिल्क प्रोडक्शन है उसको बढ़ाया जा सके और किस प्रकार से जो फूड ग्रेन्स होती हैं उनको जो है उनका प्रोडक्शन बढ़ाया जा सके। So but this to lead to be the concentrations of the development in few selected areas. लेकिन इनका जो इम्पैक्ट जो है, हम बात करें, ये जो इनका कंसंट्रेशन है वो कुछ ही एरिया के अंदर जो है देखने को मिला।
यानी कि इनका जो डेवलपमेंट है ऑपरेशन फ्लड का और ग्रीन रिवोल्यूशन का, वो कुछ लिमिटेड एरियाज़ के अंदर ही देखने को मिला। जैसे हम बात करें जो ग्रीन रिवोल्यूशन का सबसे ज़्यादा इफेक्ट देखने को मिला पंजाब, हरियाणा और वेस्टर्न यूपी के अंदर। और जो ऑल ओवर इंडिया था, यानी कि हम बात करें इसके अलावा जितना भी इंडिया था वहाँ पे जो है वो इतना ग्रीन रिवोल्यूशन का इफेक्ट पड़ा नहीं। तो ये जो इसका जो डेवलपमेंट देखने को मिला वो लिमिटेड एरियाज़ के अंदर देखने को मिला। देयरफॉर इसलिए इन दी नाइनटीन एटीज़ और nineteen nineties a comprehensive land development programmes was initiated. यानी कि यहाँ पे हमने क्या किए, नाइनटीन एटीज़ और नाइनटीन नाइन्टीज़ के अंदर हमने क्या किए, व्यापक यहाँ पे भूमि विकास कार्यक्रम जो है वहाँ पे हमने स्टार्ट किए, जो development programmes was the initiated. ठीक है, तो यहाँ पे हमने कई जो है प्रोग्राम यहाँ पे लॉन्च किए, किसके लिए, लैंड रिफॉर्म्स के लिए, which included both the institutional and technical, technical reform. वो किससे जुड़े हुए थे, यहाँ पे संस्थागत सुधारों से और यहाँ पे टेक्निकल जो प्रौद्योगिकी विकास होता है उससे रिलेटेड जुड़े हुए थे। ठीक है, तो यहाँ पे दो provisions of the crop insurance against drought, यानी कि यहाँ पे हमने कौन कौन से प्रोविजंस जोड़े, तो यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये अंडरलाइन कर लेना, सारे के सारे जो हैं ये इंपॉर्टेंट है। तो इसके लिए हमने यानी कि प्रोविजन क्रॉप जो इंश्योरेंस, जो क्रॉप इंश्योरेंस होता है जिसको बोलते हैं फसल बीमा, तो फसल बीमा जो है सेंट्रल गवर्नमेंट में, यानी कि आपकी फसल किसी भी प्रकार से यदि किसी नेचुरल डिजास्टर से ख़त्म हो जाती है तो आपको इंश्योरेंस जो है करवाना पड़ेगा और उसके बाद में आपको पैसे मिल जाएंगे। ठीक है, और ये सूखे के खिलाफ था। ठीक है, तो ये क्रॉप इंश्योरेंस जो होता था अगेंस्ट ड्रोट, ये सूखा होता था। सूखे पड़ने की वजह से यदि आपकी क्रॉप जो है ख़राब हो गई तो आपको क्या मिलेगा, प्रीमियम मिलेगा, इंश्योरेंस कंपनियां जो हैं वो आपको प्रोवाइड करवाएंगी। ठीक है, flood, cyclone, fire and disease, तो किसी प्रकार से यदि बाढ़, चक्रवात या फिर बीमारी से आपकी फसल किसी प्रकार से ख़राब हो जाती थी तो आपको जो है क्रॉप इंश्योरेंस जो है करवाना पड़ता था और उसके बाद में आपको जो है उसका जो है प्रीमियम मिलता था, पैसे मिलते थे। Establishment of the German banks, Gramin bank, sorry German bank नहीं है, ग्रामीण बैंक है। ठीक है, तो ग्रामीण बैंक जो है cooperative societies and bank for the providing loan facilities to be farmer at lower rate of the interest were the some important step in this direction. यहाँ पे हमने क्या किए, पहली चीज़ तो हमने यहाँ पे एक क्रॉप इंश्योरेंस यहाँ पे लेके आए। ठीक है, और जितने भी ग्रामीण बैंक और कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ होती थी और बैंक होते थे वो, वो क्या करते थे, लो लेवल के ऊपर इंटरेस्ट, लो इंटरेस्ट के ऊपर वो जो है वो लोन प्रोवाइड करवाते थे किसानों को।
ठीक है, तो यहाँ पे हमने यानी कि किसानों को कम दर के ऊपर जो है हम क्या देते थे, लोन देते थे। ठीक है, सुविधाएँ प्रदान करने के लिए ग्रामीण बैंक, जितने भी कोऑपरेटिव जो बैंक्स होते हैं वो, और जितनी भी समितियाँ होती हैं और बैंकों की स्थापना इसमें सम्मिलित है। यानी कि हमने यहाँ पे बहुत सारे बैंकों को ओपन किया, ग्रामीण बैंकों को, कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाई, ठीक है, और वहाँ पे जो है कई जो है सोसाइटीज़ के, कई बैंकों को और सोसाइटीज़ को डेवलप किया गया कि वो क्या करें, लो रेट के ऊपर जो है किसानों को लोन प्रोवाइड करवाए, लो इंटरेस्ट के ऊपर। ठीक है, जैसे हम बात करें सबसे पहला केसीसी, तो केसीसी जो आज भी रूरल इंडिया के अंदर जो है काफ़ी फ़ायदेमंद माना जाता है। इसको बोलते हैं किसान क्रेडिट कार्ड। केसीसी काफ़ी फेमस है, यानी कि अपनी ज़मीन के ऊपर जो है किसान क्या उठा सकते हैं, लोन उठा सकते हैं। So personal accident insurance scheme पे पी ए आई एस जो है वो लॉन्च की गई, केसीसी लॉन्च किया गया। ठीक है, यहाँ पे यानी कि व्यक्तिगत किसी प्रकार का यदि आपको एक्सीडेंट हो जाता है तो आपको क्या मिलेगा, इंश्योरेंस यदि आपने करवा रखा है तो आपको कुछ पैसे वगैरह मिल जाएंगे। Are some others scheme introduce by the government of India. तो कुछ ये ऐसी स्कीम थी जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने लॉन्च करी। इसमें किसान क्रेडिट कार्ड यानी कि अपनी ज़मीन के ऊपर किसान लोन ले सकता था, और पर्सनल एक्सीडेंट होने के उपरांत भी कोई किसान क्या ले सकता था, गवर्नमेंट से पैसे उठा सकता था। तो इस प्रकार की जो स्कीम है वो लॉन्च की गई किसके द्वारा, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। इसके अलावा जो है वो क्या-क्या किया गया, ये अपने आप में for the benefit of the farmer, यानी कि ये किसानों के लिए काफ़ी बेनिफिट की योजनाएं थी। Moreover special weather bulletin bulletins and agriculture programs for farmer were introduced on the radio and television. और कुछ आकाशवाणी, जो आकाशवाणी होती थी, रेडियो होता था, और दूरदर्शन पर किसानों के लिए जो मौसम की जानकारी होती थी उसके लिए कुछ न्यूज़ बुलेटिन वगैरह भी चलाए जाते थे, और जितने भी एग्रीकल्चर जो प्रोग्राम्स होते थे वो भी चलाए जाते थे। ठीक है, तो यानी कि टेलीविज़न के ऊपर या रेडियो के ऊपर जो किसानों के लिए जो है, यानी कि मौसम आज का ख़राब है, ठीक है, इस टाइम पे इस प्रकार की फसल आपको बोनी चाहिए, ये रेडियो के ऊपर जो है कुछ मैसेज वगैरह जो है या वेदर बुलेटिन जो है वो किसानों के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट प्रोवाइड करवाती थी। So the government also announce minimum support price. यहाँ पे गवर्नमेंट ने एक बहुत ही अच्छा जो है कदम उठाया जिसको एमएसपी भी बोलते हैं, एमएसपी। ठीक है, इसके लिए आपने सुना होगा कुछ दिन पहले ही जो किसान जो है वो प्रोटेस्ट कर रहे थे अगेंस्ट दी मोदी गवर्नमेंट। तो वो क्या कह रहे थे कि हमारी जो एमएसपी है वो बढ़ाई जाए, क्योंकि इंडिया के अंदर जो है छः परसेंट जो किसान है उन्हीं को जो है एमएसपी प्रोवाइड करवाई जाती है, और नाइन्टी फोर जो परसेंट जो किसान है उनको एमएसपी मिलती नहीं है। एमएसपी होती क्या है, तो एमएसपी होती है कि आपने किसी प्रकार की क्रॉप को जो है वो आपने पैदा कर ली क्रॉप को, ठीक है, और आपके पास दस बोरी जो है जैसे गेहूं की है, ठीक है, तो गवर्नमेंट ये बोलेगी कि कम से कम इस रेट के ऊपर जो है आपकी दस बोरियां हम खरीद लेंगे। जैसे बाईस सौ रुपये में हम आपकी दस बोरियों को ख़रीद लेंगे। तो ये बाईस सौ रुपये जो गवर्नमेंट ने फिक्स कर रखे हैं कि इतने में जो है हम एक बोरी की आपको कितने देंगे, बाईस सौ रुपये देंगे। तो ये गवर्नमेंट ने फिक्स कर रखा है गेहूँ के लिए कि हमारी जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो रहेगी वो कितनी रहेगी, बाईस सौ रुपये रहेगी एक क्विंटल के अकॉर्डिंग, ठीक है। एक क्विंटल का हम बाईस सौ रुपये आपको प्रोवाइड करवा सकते हैं। तो आप जो है बाईस सौ रुपये में यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट को आप बेच सकते हो, that is MSP. यानी कि गवर्नमेंट जो है आपको मिनिमम एक निश्चित जो है वो सपोर्ट प्राइस जो है रखती है, उसके ऊपर आप सेंट्रल गवर्नमेंट को अपना अनाज बेच सकते हो। तो ये जो है इसका फ़ायदा जो है मात्र इंडिया के अंदर सिक्स परसेंट जो है फार्मर्स को ही मिल पाता है और 94 जो परसेंट फार्मर्स हैं उनको इस प्रकार का किसी प्रकार का फ़ायदा नहीं मिल पाता। तो इसलिए जो है कई बार जो हमारे इंडिया के जो फार्मर्स हैं वो प्रोटेस्ट करते रहते हैं अगेंस्ट दी गवर्नमेंट। तो गवर्नमेंट जो है यानी कि गवर्नमेंट जो है वो मोस्टली अच्छे जो है फैसले लेती नहीं है और एक कई प्रकार की जो है रिपोर्ट वगैरह भी आती रहती हैं कि इतने जो किसानों ने सुसाइड कर लिया। तो ये जो है अपने आप में एक कंसर्न का विषय है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो हमारे किसानों के ऊपर ज़्यादा फोकस करती नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या बात करें प्रो यानी कि यहाँ पे मोस्टली जो है इस प्रकार के बुलेटिन वगैरह जो चलाए गए और यहाँ पे किस, किसान क्रेडिट कार्ड, इंश्योरेंस स्कीम, वहीं पे बात करें मिनिमम सपोर्ट प्राइस, तो इस प्रकार की जो है स्कीम लॉन्च की गई किसके द्वारा, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। यहाँ पे जो गवर्नमेंट है वो ये बताना चाह रही है कि the government also announce minimum support price. तो यहाँ पे गवर्नमेंट ने क्या किया, मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो है वो अनाउंस किया और remunerative and the procurement prices for the importance crop to the check of exploitations of farmer by the speculators and middleman. तो यहाँ पे जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो ये बता रही है कि किसानों को जो बिचौलिए होते हैं, मिडिलमैन होते हैं, दलाल होते हैं, उनसे उनके शोषण से बचाने के लिए हमने क्या किया, मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो है वो अनाउंस किया और कुछ महत्वपूर्ण जो फसलें होती है उनके लाभदायक खरीद के लिए हमने मूल्यों की सरकार द्वारा घोषणा यानी कि करती रहती है। यानी कि गवर्नमेंट ये बोलती है कि हम आपको क्या करेंगे, मिडिल मैन और जितने भी स्पे स्पेक्यूलेटर्स जितने भी होते हैं, जो दलाल होते हैं, उनसे बचाने के लिए हम आपके लिए जो है यानी कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो है वो लेकर आते हैं, ठीक है। यानी कि इससे यानी मिनिमम जो सपोर्ट प्राइस के ऊपर आप जो है आप अपनी क्रॉप जो है हमें बेच सकते हो। तो इसलिए जो है इस प्रकार की जो है स्कीम इंडिया के अंदर लॉन्च की गई। तो सेंट्रल गवर्नमेंट की जो स्कीम्स होती हैं वो होती तो अच्छी हैं बट वो इम्प्लीमेंट नहीं हो पाती, इसलिए जो है हमारे इंडिया के अंदर किसान की जो कंडीशन है वो अच्छी नहीं मानी जाती, ठीक है। तो यहाँ पे आपने न्यूज़पेपर वगैरह में देखते होगे आप कि यहाँ पे इंडिया के अंदर जो है बहुत सारे किसान हैं सुसाइड कर लेते हैं, क्योंकि उनके ऊपर जो है बहुत ज़्यादा लोन वगैरह जो है वो हो जाता है। ठीक है दोस्तों, अब इसके बाद में एक लास्ट टॉपिक और है, फिर अपन इस चैप्टर को जो है वो कंप्लीट करते हैं। तो यहाँ पे ये बता रहा है भूदान और ग्रामदान। अब दोस्तों ये भूदान और ग्रामदान था क्या, तो यहाँ पे मैं आपको सिंपली जो है वो बता देता हूँ कि महात्मा गांधी जो है उन्होंने डिक्लेयर किया कि मेरे बाद में मेरा उत्तराधिकारी जो है वो बनेगा विनोबा भावे। अब विनोबा भावे जो थे उन्होंने एक स्कीम लॉन्च करी इंडिया के अंदर कि जिन किसानों के पास ज़मीनें नहीं हैं उन किसानों को ज़मीनें जो हैं वो प्रोवाइड करवाई जाएंगी। ठीक है, जितने भी जो लैंडलॉर्ड होते हैं गाँवों के अंदर उनसे, या फिर जितने भी सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर जितनी भी ज़मीनें हैं जो बंजर या फिर वेस्ट लैंड पड़ी है वो जो है हम क्या करेंगे, जिनके पास लैंड नहीं है उनको प्रोवाइड हम करवाएंगे। तो वहाँ पे यहाँ पे ये बताना चाह रहा है कि satyagraha as a one of the foremost satyagrahis, यानी कि अपने आप में जो विनोबा भावे थे वो अपने आप में सत्याग्रही थे और वो गांधी जी को काफ़ी फॉलो किया करते थे। He was one of the votaries of the Gandhi's concept of Gram Swaraj, यानी कि वो ग्राम स्वराज के कॉन्सेप्ट के ऊपर काफ़ी जो है वो गहरी आस्था रखते थे। ठीक है, सो गांधी जी मातृदम, ठीक है, Vinoba Bhave undertook the Pad Yatra to spread Gandhi ji message covered by almost entire country. यानी कि वो क्या चाहते थे, गांधी जी की यानी कि मौत होने के बाद उन्होंने अपने संदेशों को लोगों तक पहुंचाने के लिए जो है पूरे देश में उन्होंने पद यात्रा करी। ठीक है, तो पद यात्रा उन्होंने पूरे देश में करी कि गांधी जी की जो ग्राम स्वराज जो मिशन है उसको हम किस प्रकार से इम्प्लीमेंट करें और पूरे देश में इसको फैलाएं। ठीक है, जब ठीक है, तो वंस जब वो एक बार कहाँ जा रहे थे, when he was the delivering a lecture at the Pochampally in Andhra Pradesh, यानी कि एक जगह का नाम है आंध्र प्रदेश में, वहाँ पे वो कुछ लेक्चर दे रहे थे। तो कुछ किसान जो पुअर थे, some poor landless villages demanded some land for their economic wellbeing, यानी कि कुछ गरीब किसान वहाँ पे आए और उन्होंने कहा कि किनसे, विनोबा भावे से उन्होंने बोला कि हमारे पास ज़मीन नहीं है तो आप हमें ज़मीन प्रोवाइड करवाएं। ठीक है, तो वहाँ पे विनोबा भावे ने उनसे तुरंत कोई वादा तो नहीं किया, यानी कि Vinoba Bhave could not promised it to them immediately but assured them to talk to the government of the India and regarding provisions of land for the them, them undertook cooperative farming. तो यानी कि विनोबा भावे ने उनकी बात तो सुन ली कि भाई आपको ज़मीन जो है तुरंत तो उन्होंने किस, किसी प्रकार का कोई वादा नहीं किया, लेकिन उन्होंने आश्वासन दिया कि वे सहकारी जितनी भी खेती होती है वो सहकारी खेती करें और भारत सरकार से बात करके उनके लिए जो है हम ज़मीन मुहैया करवाएंगे, आपके लिए जो है ज़मीन की व्यवस्था हम करवाएंगे। तो सडनली एक आदमी था जिसका नाम था चंद्र रेड्डी, उन्होंने क्या कहा कि उनके पास 80 एकड़ ज़मीन थी, उन्होंने जो है वो सारी डिस्ट्रीब्यूट कर दी 80 लैंडलेस विलेजर्स को, यानी कि एक एक जो है एक एक एकड़ सभी किसानों को बांट दी। तो ये देखो कितना यहाँ पे अपने आप में श्री रामचंद्र जो रेड्डी है काफ़ी, उन्होंने अपनी जो ज़मीन है वो सारी सारी डोनेट कर दी। तो ये बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव जो है वो लिया गया था। और इसी को क्या बोला जाता था, भूदान, यानी कि जो लैंड है उसको हमने क्या कर दिया, यानी कि वो डोनेट कर दी, हमारी जो इसी को भूमि को दान, भूमि को दान कर दिया उसने, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं भूदान, ठीक है। So later he travelled and introduced his idea widely all over India. तो वो क्या चाहते थे कि विनोबा भावे अपनी यात्रा से पूरे देश में इस प्रकार के जो आइडिया होते थे, इस प्रकार को आइडिया को वो फैलाना चाहते थे। So some zamindars owners of many village offer to distribute some village among the landless. अब जो इंडिया के अंदर कुछ जमींदार होते थे, ठाकुर जी या फिर चौधरी जी, वेरियस टाइप के जमींदार होते थे, उन्होंने क्या किया, कई गाँवों को अपने पूरे पूरे गाँव को जो है डोनेट कर दिया। उसको बोलते हैं ग्राम दान, ठीक है, यानी कि पूरे पूरे गाँव को ही दान कर दिया, ठीक है, ग्राम दान बोलते हैं इसको। तो अपने अपने पूरे जो जमींदार होते थे तो उन्होंने क्या कर दिया, पूरे पूरे गाँव को ही दान कर दिया, तो इसको बोलते हैं ग्राम दान, ठीक है। तो कई जो जितने भी लैंडलॉर्ड होते थे या ज़मींदार होते थे, उन्होंने पेशकश की विनो विनोबा भावे से कि हमारे पूरे गाँव को ही हम डोनेट करने करना चाहते हैं और उन किसानों को लैंड देना चाहते हैं जिनके पास बिल्कुल भी ज़मीनें नहीं हैं, ठीक है। और कुछ जो ऐसे किसान भी थे, however many land owners choose to provide some parts of their land to poor farmer due to the fear of land selling act. तो यानी कि कुछ जो ऐसे भी किसान थे जिन्होंने डर के कारण जो है अपनी भूमि छोटे किसानों को दे दी, ठीक है। तो कुछ जमींदार ऐसे थे जैसे भूमि सीमा जो कानून थे उनसे बचने के लिए अपनी भूमि का एक छोटा सा पार्ट जो है वो दान कर दिया। सो विनोबा भावे, सो this भूदान और ग्रामदान, यानी कि भूमि का दान और ग्राम को दान करने का जो मूवमेंट है, इनिशिएटिव था, वो Vinoba Bhave is also known as the bloodless revolution. तो इसको हम एक क्रांति के नाम से बोलते हैं, यानी कि रक्तहीन, यानी कि इसमें किसी प्रकार का खून नहीं बहा बहाया गया और अपने आप में बिना किसी खून की ही क्रांति ये मानी जाती है, इसको बोलते हैं रक्तहीन क्रांति। So it's a it was bloodless revolution. तो ये किसने लागू करी थी, विनोबा भावे ने। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, ठीक है। तो यानी कि जितने भी इसका बेसिक कॉन्सेप्ट ये है कि जितने भी जो पुअर पुअर जो जितने भी फार्मर्स होते थे उनको किस प्रकार से जो जितनी भी लैंड होती है वो डोनेट की जाए और वो अपना सर्वाइव जो है वो कर पाएँ, इसलिए जो विनोबा भावे ने अपने आप में इनिशिएटिव उठाया, इसको बोलते हैं ब्लडलेस रिवोल्यूशन। किसानों को फ्री के अंदर ज़मीनें प्रोवाइड करवाना जो किसान काफ़ी गरीब है, ठीक है। तो इस प्रकार का जो है ये कॉन्सेप्ट रहा और यहाँ पे ये चैप्टर जो है दोस्तों यहाँ पे कंप्लीट होता है। इसके बाद में दोस्तों हम बात करेंगे फिफ्थ चैप्टर की। तो दोस्तों यदि आपको किसी प्रकार का कोई डाउट लगता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के हाँ आप हमें बता सकते हो।